Hello universal truth family and अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम बात करते हैं law of attraction, self love, success stories, mantras, meditations, affirmations and आपको आपकी लाइफ में जो भी चाहिए उसे कैसे हासिल करना है उसके लिए यहाँ पे गाइड किया जाता है। तो अगर आप इन चीज़ों में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much. Hey everyone, welcome to universal truth 111। और आज की वीडियो है मेरी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे, जिन्होंने मुझे मैसेज किया था इंस्टाग्राम पे और उन्होंने बोला कि वो चाहती हैं कि मैं एक ऐसी वीडियो अपलोड करूं जिसके थ्रू वो अपने पार्टनर का मैसेज या फिर कॉल किसी भी तरीके से जल्दी से जल्दी मैनिफेस्ट कर ले। उनका कहना था कि वो नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में है बहुत दिनों से, लगभग कुछ मंथ से, एंड उनके पार्टनर ने ना तो उन्हें कॉल किया है ना मैसेज किया है और साथ ही उन्हें ब्लॉक कर दिया है हर सोशल मीडिया से। तो ये उनकी प्रॉब्लम है और वो चाहती हैं कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं। तो चलिए आज उनकी इस प्रॉब्लम पे हम लोग एक ऐसी टेक्निक को जानेंगे और साथ ही साथ मैंने बहुत सारे कमेंट्स भी देखे हैं कि इससे रिलेटेड होते हैं, लोग लिखते हैं कि उनकी ये प्रॉब्लम है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो तो मैं सबसे पहले आपको बोलना चाहूँगी कि देखिए, आपकी जो ये प्रॉब्लम है, मैं मानती हूँ कि आपकी नज़रों में बहुत बड़ी है, तो आपका फर्स्ट स्टेप यही है कि ये आप अपने अंदर जाने दीजिए, मेरी इस बात को अपने अंदर जाने दीजिए कि भले ही कोई भी प्रॉब्लम हमारे लिए कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, भले ही आपको इम्पॉसिबल लगता हो अपने विश को मैनिफेस्ट करना, लेकिन जिस पावर ने हमें बनाया है यूनिवर्स के लिए ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। ये बिल्कुल एक डॉट के जैसा है, एक बड़ी सी दीवार पे एक छोटा सा डॉट या उससे भी छोटा, ये बिल्कुल उतना ही है यूनिवर्स के लिए अगर हम अलाउ करें। तो आज मैं आपको वही तरीका बताऊंगी जिससे कि आप अलाउ करोगे और मैजिक देखोगे आप। मैंने पहले भी 5 मिनट manifestation के लिए अपलोड की थी एक meditation, आप उसके कमेंट बॉक्स में जाके देख सकते हो कितने ही लोगों को success मिली है, लोगों ने अपनी सक्सेस स्टोरीज मेरे साथ में शेयर करी है। और अगर आप इस टेक्निक को पूरे दिल से फॉलो करते हो तो आपको भी success मिलेगी। हमेशा याद रखिए कि success सिर्फ उन्हीं को मिलती है जो success की आशा रखते हैं, उन्हें नहीं मिल पाती जो कि काम तो करते हैं लेकिन निराशावादी होते हैं, यानी वो इस चक्कर में रहते हैं कि कहीं वो अनसक्सेसफुल ना हो जाए। तो आप जिस चीज़ को खोजोगे वो आपको मिल जाएगी। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, आप अपने आसपास में रेड कलर की चीज़ों को देखिए, रेड कलर की कितनी चीज़ें आपके आसपास में हैं, ज़रा एक बार ध्यान से देखिए और रेड कलर की कितनी चीज़ें अपने आसपास में हैं उन्हें काउंट कीजिए। क्या आपने किया? आप रुक करके भी इस प्रैक्टिस को कर सकते हो, आराम से कीजिए और ज़रा ध्यान से देखिए कि क्या जब आप रेड कलर को देख रहे थे तो क्या आपके आसपास कुछ और कलर्स नहीं थे, जैसे कि येलो, ग्रीन, ब्लैक, क्या ये कलर्स आपके आसपास मौजूद नहीं थे?
ऑब्वियसली होंगे, लेकिन आपका ध्यान कहाँ था? सिर्फ रेड कलर पे, है ना? बिल्कुल इसी तरीके से जब आप अपने लाइफ में कभी सक्सेस को ढूंढने के लिए निकलते हो तो आपका ध्यान सक्सेस पे होने की वजह से आपको हर बार सक्सेस मिलती है। और उसी तरीके से अगर आपका ध्यान सक्सेस पे ना हो करके अनसक्सेसफुल होने पे हो तो क्या होगा? फिर वही होगा, यानी अनसक्सेस मिलेगी, सक्सेस नहीं मिलेगी। इसीलिए हमारा माइंडसेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इवन जब आप किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट कर रहे हो, माइंडसेट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका माइंडसेट पॉजिटिव है, अच्छी तरीके से आप जानते हो इस चीज़ को, तो आप हमेशा ही पॉजिटिविटी पे फोकस्ड रहोगे। और वहीं भी अगर माइंडसेट में पहले ही है कि मैं अनसक्सेसफुल हो जाऊँगी या हो जाऊँगा, तो फिर क्या होगा? फिर वही होगा, चाहे आप भले ही कितनी ही मेहनत करो, फिर वही होगा। तो आप इससे निकले कैसे? मान लो आप ओवर थिंकिंग करते हो, बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हो, तो देखिए टेक्निक तो है, मतलब हज़ारों टेक्निक्स मिल जाएंगी, लेकिन उन टेक्निक से सक्सेसफुल होने के लिए आज जो मैं अभी आपको बता रही हूँ यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा कि ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ये करते हो तो कोई भी टेक्निक हंड्रेड परसेंट काम कर जाएगी। करना क्या है, आपका माइंड जो है हमेशा निगेटिविटी के लिए बायस्ड होता है, हमेशा निगेटिविटी की तरफ जाएगा, और ना ही आप उसमें कुछ माइनस कर सकते हो और ना ही आप कुछ ऐसा कर सकते हो जिससे कि आपका माइंड, आप माइंड को बोलोगे कि ये सोचना बंद करो और आपका माइंड सोचना बंद कर देगा, ऐसा नहीं होगा। आप जिस चीज़ के लिए बोलोगे कि सोचना बंद करो, आपका माइंड और ज़्यादा उसी के बारे में सोचेगा, वहीं पे जाएगा। तो अब क्या करें, बहुत ही सिंपल है। जब भी माइंड में निगेटिविटी आए, कोशिश करिए कि कुछ ऐसी चीज़ें आपके पास हो जिनसे आप अपने माइंड को पॉजिटिविटी की साइड में डिस्ट्रैक्ट कर पाओ। जैसे में कोई म्यूज़िक सुन सकते हो, अच्छी सक्सेस स्टोरीज रीड कर सकते हो, स्पेशली सक्सेस स्टोरीज सुन सकते हो, रीड कर सकते हो, अच्छी वीडियोस देख सकते हो, अच्छी बुक्स पढ़ सकते हो, अपने आप से कुछ पॉजिटिव बोल सकते हो, किसी, किसी से ऐसे पर्सन से बात कर सकते हो जो पॉजिटिव हो। अपने सक्सेस की एक डायरी बना लीजिए, उन सक्सेस की डायरीज को पढ़ सकते हो। स्पेशली सबसे ज़्यादा अच्छा होगा कि सक्सेस स्टोरीज़ पढ़िए, ठीक है, क्योंकि आपको सक्सेस चाहिए तो सक्सेस स्टोरीज़ पढ़िए, ये सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है। तो अब बात करते हैं इस टेक्निक के बारे में जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। ये टेक्निक 999 के फॉर्म में है, 9 यूनिवर्स का सबसे पावरफुल नंबर है। तो अब बात करते हैं करना कैसे है। आपको affirmations के लिए एक कॉपी या एक नोटबुक रखनी है, साथ में आपको एक मिरर चाहिए और एक पेन चाहिए, ठीक है। सुबह के 9 बजे आपको 9 बार affirmations लिखने हैं, जो अफर्मेशन मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। रात के 9 बजे फिर आपको वही अफर्मेशन 9 बार लिखने हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ करनी है। 9 बजे जब आप सुबह में लिखते हो उसके बाद 9 बार आप उसे बोल भी लेना मिरर में देख करके। रात में भी सेम प्रोसेस फॉलो करनी है, 9 बार लिखने के बाद 9 बार बोल लेना है। अब मान लीजिए किसी के पास टाइम नहीं है या टाइम मिस हो जाता है तो वो क्या करेंगे, वो क्या कर सकते हैं, आप मान लो सुबह में नहीं कर पाए कोई बात नहीं, कम से कम रात में कर लीजिए। रात में नहीं कर पाए तो कम से कम सुबह में कर लीजिए।
एक टाइम तो आपको करना ही होगा और दोनों टाइम कर पाए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। 9 बार ही आपको अफर्मेशन लिखना है और 9 बार ही मिरर में देख करके बोलना है। बाद में उस नोटबुक को आप कहीं आराम से रख देना और बस डेली आपको लिखना है और डेली आपको बोलना भी है, ये याद रखना। और बीच में पॉजिटिविटी को मेंटेन करके रखना है। अब बात करते हैं कि वो अफर्मेशन क्या है। आपको बस इतना लिखना है कि यूनिवर्स, आपकी डिवाइन डिज़ाइन मेरे लाइफ में मैनिफेस्ट हो गई है, मेरे पार्टनर, मेरे specific person का कॉल एंड मैसेज मुझे मिल गया है। एंड उसके बाद में आपको यूनिवर्स को thank you बोलना है, लिखना है, बस इतना ही है और thank you आपको अपने मुंह से बोलना है। तो ये थी पूरी टेक्निक, इसे आप फॉलो करो और 100% रिजल्ट मिलेगा। स्टार्टिंग में जो मैंने चीज़ें बताई उन्हें हमेशा ध्यान में रखना, क्योंकि सिर्फ टेक्निक करने से कुछ नहीं होता, क्योंकि टेक्निक्स आपके माइंड के लिए होती हैं और माइंड को स्टेबल रखना, माइंड को पॉजिटिव रखना और जो मैंने बताया कि success के चक्कर में रहना है वो बहुत ज़रूरी है, या मैं यूँ कहूँ कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैंने जो भी बताया अच्छे से फॉलो करना। और आज की वीडियो में इतना ही। इसके साथ ही मैं बोलना चाहती हूँ, उन लोगों को रिप्लाई देना चाहती हूँ कि जो लोग कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि कैसे बात करनी है, कैसे कॉन्टैक्ट करना है, तो आप मुझे Instagram या जीमेल के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको हमेशा ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर वीडियो के स्क्रीन पे मिलती है। Thank you so much watching this video and I love you all.